So hello guys welcome back to the channel so guys आज हम लोग का टॉपिक ये है कि हम लोग फास्ट कैच करना। मैं जानता हूँ, आप नहीं जानते हो तो फास्ट कैच करना आप कैसे सीखेंगे। तो गाइस देखो फास्ट कैच की टेक्निक होती क्या है। तो सबसे पहले मैं ये बता दूँ कि जो लोग आप पोकेमॉन को खेलते हो तो जानते होंगे कैच क्या होता है। तो नॉर्मली आप होता क्या है, अगर आप कोई पोकेमॉन होता है, उसके लिए पहले लोग जो नए प्लेयर होते हैं करते क्या है, पोकेमॉन आया, ठीक है, उसका थोड़ा सा सर्कल बनाया और फिर पोकेबॉल फेंक दिया। अब गाइस देखो होता क्या है, वो लोग करते हैं या क्या है कि वो लोग उसको कुछ नहीं करते। तो फिलहाल तो यहाँ पे मैंने फास्ट कैच आधा कर ही दिया, मेरी आदत ही है। वो लोग पूरा बॉल को ऐसा पूरा तीन बार हिलने देते हैं, गॉचा का पूरा आता है, पूरा समरी आता है, उसमें गाइस बहुत देर लगती है। तो गाइस देखो ये कतई नहीं करने का होता है। तो मैं बताता हूँ आपको फास्ट कैच करना कैसे होता है। तो गाइस देखो यहाँ पे बहुत सारे स्पॉन्स हैं, तो उससे पहले मैं अपनी गूडरा बड़ी कर लूँ। आज ये बेस्ट बड़ी होने वाली है, तो guys best of luck to me, आज ये हो जाए। पहले बड़ी करूँगा फिर दिखा दूंगा आगे। गूडरा को मैं पहले आया हूँ, तो आगे बताता हूँ कि फास्ट कैच करना कैसे होता है। तो गाइस देखो नॉर्मली जो प्लेयर करते हैं वो ये होता है कि वो सीधे पोकेबॉल पकड़ते हैं, ऐसे स्किप किया तो किया, ऐसे घुमाया तो घुमाया, वरना सीधे फेंक देते हैं। तो गाइस ये तरीका बिल्कुल गलत है, ऐसे मत पकड़ा करो, आपका बहुत टाइम बेकार जाता है। देखो एक ऐसे पकड़ने से आपका एवरेज क्या होता है, एक मिनट में दो पोकेमॉन, हद से हद तीन पोकेमॉन अगर आपका नेट कनेक्शन अच्छा हुआ। तो गाइस ये टेक्निक मत अपनाया करो। वो करना क्या होता है, आपकी सबसे पहले नॉर्मल आपकी पोकेबॉल आएगी। तो जो नए नए प्लेयर होते हैं करने के लिए उनको ज़्यादा कुछ नहीं करना होता। तो मैं वापस इंकाउंटर करके दिखाऊँ, ये पोकेमॉन मैंने इसको इंकाउंटर किया, पोकेबॉल आया, पहले पोकेबॉल को अच्छा थोड़ा हिलने दो, फिर देखो कि इसकी सीपी क्या है, फिर उसके हिसाब से इसको बेरी खिलाओ, फिर बॉल आने दो, फिर ध्यान से बिल्कुल उसके सर्कल पे लगा के, नहीं लगा, और ऊपर से देखो एग्जिट बटन आएगा, वो दबाना है। तो अब ये आप सोच रहे होंगे कि भाई गाइस भैया हमारे में तो आता नहीं, आप कोई हैक यूज़ कर रहे हो क्या? नहीं भाई कोई हैक नहीं है, पोकेमॉन गो का इनबिल्ट फीचर है जो कि कई लोग, बहुत कम लोग जानते हैं। तो गाइस होता क्या है, आप बॉल फेंकते वक्त ऐसे जब उसको बॉल फेंकते हैं तो देखो सारे ऑप्शन चले गए, पोके बॉल का, बेरी का, कैमरा, ए आर और रन करने का ऑप्शन चला जाता है। तो करना क्या होता है, या तो ये राइट साइड वाला पोके बॉल वाला बटन, या तो ये लेफ्ट साइड वाला बेरी का बटन, इनको आपको पक-, एक हाथ से पकड़ के रखना होता है। देखो जैसे अभी मैं कैमरा तो मेरे पास नहीं है तो आप समझो एक तरीके से, ये बेरी का बटन मैं हिला रहा हूँ, मैंने इसको होल्ड करके रखा है एक हाथ से, और अपने दूसरे हाथ से मैं पोकेबॉल घुमा के फेंक रहा हूँ, देखो, और फिर तुरंत मैंने कर दिया इसको, एस्केप कर दिया। तो इससे फ़ायदा ये होता है, देखो नॉर्मली होता क्या, ऐसा नहीं हो सकता। लोग नॉर्मली करते क्या है कि उन्होंने इसको पकड़ लिया पर खींचा ही नहीं और ऐसे फेंक दिया बॉल।
तो उससे ये नहीं होता, पहले इसको खींच के रखो और फिर बॉल फेंको। तो जो नए लोग होते हैं, पहले आप देख लो कि पोकेमॉन का एस्केप हो रहा है नहीं हो रहा है। अगर कोई ऐसा पोकेमॉन हो जिसको आप शक हो कि एस्केप कर जाएगा तो तीन बार शेक होने का इंतजार करो और फिर एग्जिट कर दो। हम्म। अब देखो नॉर्मली ग्राइंड करने में ये तरीका बहुत काम आता है, क्यों वो मैं दिखाता हूँ। देखो नॉर्मली होता क्या है, जब आपका पोकेमॉन आता है, आपको बेरी, उसको बेरी खिलाते हो तो देखिए बेरी का आधा ऑप्शन आता रहता है, उसमें ज़्यादा करना कुछ नहीं होता है। मैं आपको आके दिखाऊंगा करना क्या होता है। कोई एक नया स्पॉन मिल जाए, ओके मिल गया स्पॉन नया मिल गया। तो उसमें करना ही होता है, बेरी आप खिलाते हो, बेरी का ऑप्शन दबाया, बेरी आ गई, उसको फेंकते ही पोके बॉल का बटन दबा दो और फिर बॉल फेंक सकते हो। ये करना होता है आपको फास्ट कैच करने के लिए। हम्म अब आगे देखते हैं कि हमको आगे इस फास्ट कैच का मतलब क्या होता है। तो गाइस देखो फास्ट कैच के फायदे बहुत होते हैं, मतलब नहीं फायदा कि फास्ट कैच करते वक्त, ग्राइंड करते वक्त आपके हाथ बहुत तेज होने चाहिए। अपने दोनों हाथों से खेलो, एक हाथ से खेलोगे तो खेलते नहीं बनेगा। हम्म एग्जाम्पल के लिए कह सकते हो, देखो ये है मेरी लेफ्ट साइड, अब ये जैसे देख रहे हो ये पोकेबॉल यहाँ, ये लेफ्ट साइड है और ये मेरी राइट साइड है। ओके, मेरे लेफ्ट हैंड ने बेरी का बटन पकड़ लिया, वो ज़्यादा कन्वीनियंट होता है। चाहो तो पोकेबॉल बटन पकड़ सकते हो, पर वो पकड़ने में थोड़ा समय लगता है। बेरी बटन ज़्यादा पास होता है तो उससे काम बन जाता है। ओके, ये करना होता है आपको। इससे फ़ायदा हो जाती है कि ग्राइंड करते समय कम्युनिटी डे, अभी केवल कम्युनिटी डे आने वाला है, उसमें बात ध्यान रखना। और एक बार पक्का याद रखा करो, अगर आप ओके बड़ी ने मार दिया, एक बार वापस टैप करके देख लिया करो। देखो अभी ये पकड़ा नहीं गया था, मारा एस्केप किया, पकड़ा नहीं पकड़ा ये मालूम नहीं पड़ेगा। अगर देखो पकड़ा होगा तो वो पोकेमॉन देखो ये रायन ऑलरेडी पकड़ा हुआ था, ये मैं इसको चेक नहीं किया था, तो वो पोकेमॉन एस्केप हो जाएगा, भाग जाने का उसका एनिमेशन हो जाएगा। जैसे कि अब ये होगा एनिमेशन, ऐसे धुआं बन के आया वो पोकेमॉन गायब हो गया, वैसे एनिमेशन आना चाहिए अगर आपका पोकेमॉन पकड़ लिया गया है। और अगर आपको वो काम तरीका आसान ना लगे तो आप जाके देख सकते हैं अपनी स्टोरेज में भी कि आपने कितने पोकेमॉन पकड़े। ओके, तो गाइस अब आगे हम देखेंगे कि इन चीज़ों का फ़ायदा आप कैसे उठा सकते हो अच्छी तरीके से। तो गाइस देखो फास्ट कैच में लर्न करने में आपको भी एक हफ्ता से एक दो हफ्ता लग सकता है, अगर आप अच्छे से प्रो बनना चाहते हो इसमें। तो मैं आपको अच्छे से दिखा देता हूँ कि कैसे करना क्या होता है। तो नॉर्मली आप प्रैक्टिस कैसे करेंगे, बेरी बटन पर हाथ रखा, खींचा, थोड़ी बॉल घुमाई हल्की हल्की सी और फिर मार दी, लगे तो लगे वरना ना लगे। अगर देखो ये फोकस मत क्या करो फास्ट कैच करने के समय एक्सीलेंट थ्रो पे, क्योंकि एक्सीलेंट थ्रो में चांसेस कम होते हैं। फोकस करो ग्रेट थ्रोस पे। हम्म, हम तो लोग भैया देखो मोड यूज़ मोड यूज़ करते हैं तो हम लोगों को ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है। पर देखो एक तरीका एक्सीलेंट थ्रो का और होता है, वो होता ये कि अपने जो जिस हाथ से बॉल फेंकते हो उसके कोने से, नाखून के कोने से बॉल पकड़ा करो और उंगलियां मत घुमाया करो, बस नाखून का थोड़ा सा हल्का घुमाया करो। इससे एक बढ़िया निशाना बन जाता है। देखो एक्सीलेंट थ्रो लगा बिल्कुल भी। इससे देखो मैं कैमरा नहीं दिखा सकता, आप सम-, आप समझो मतलब क्या करना होता है। पोकेमॉन एनकाउंटर किया, ओके, उसको तुरंत बेरी खिलाए, दूसरे पोकेबॉल स्वैप कर लिया, पोकेबॉल स्वैप हो गया। अब ना अपने उंगली के नाखून के कोने से, जो कि राइट साइड में होता है, अपने आप लेफ्ट अपना अब राइट आर्म देखो तो आपका जो, मैं क्या बता रहा हूँ, हाँ राइट साइड का जो आर्म है उसकी राइट जो आपकी पहली फिंगर है उसके राइट साइड के नाखून से बॉल घुमाया करो। इससे एक्सीलेंट थ्रो बहुत बहुत सटीक लग जाते हैं अगर किसी का सर्कल छोटा ना हो। तो गाइस तरीका खुद यूज़ करना, क्योंकि सीखने से मुझे भी बहुत समय बाद आया था, मैं बहुत जगह देखा तब जगह मुझे समझ में आया कि कैसे होता है। तो गाइस देखो ये खुद सीखने वाली टेक्निक्स हैं, ऐसे कोई और आपको नहीं सिखा सकता बढ़िया तरीके से, मैं बस आपको बता सकता हूँ, प्रैक्टिकल आप खुद करना। गिबल कम्युनिटी डे बहुत पास है, उसके लिए तैयारी तैयारी के लिए बहुत बढ़िया चीज़ है, क्योंकि उसकी तैयारी में बहुत काम आएगा। क्योंकि गिबल कम्युनिटी डे में आप चाहेंगे कि आप मैक्सिमम गिबल पकड़ो। और एक बात रखना, फास्ट कैच टेक्निक बहुत जगह काम नहीं करती है। एग्जाम्पल के लिए फास्ट कैच टेक्निक होती है, डेली स्पॉन्स हो गए, डेली स्पॉन्स पे टेक्निक काम नहीं करती है, डेली स्पॉन्स वही रहते हैं, स्नैपशॉट इंकाउंटर्स और आपके इंसेंस स्पॉन्स और मेल्टन्स, नहीं मेल्टन नहीं यार, मेल्टन भी नहीं होते वो। देखो अगर आप ऐसे फास्ट कैच तो हो जाएंगे उन पोकेमॉन्स के लिए, देखा करो अपनी स्टोरेज। तो देखो यहाँ पे मैंने इसको पकड़ा, ये पक्का फ्लैट होगा क्योंकि असल में ये पकड़ा जा चुका है। तो ऐसा मत सोचा करो कि आपका इंसेंस कोई शाइनी था, आप उसको पकड़ ही नहीं पा रहे हो, वो पकड़ लिया गया है, उसको अपने पोकेबॉल वेस्ट मत किया करो। वो खुद ही कुछ दिनों बाद इंसेंस होगा तो एक मिनट बाद, अगर इंसेंस नहीं हुआ होगा वो, अगर वो ऐसे डेली स्पॉन होगा तो एक दिन बाद वो अपने आप स्पॉन हो जाएगा। अगर आपके पास अच्छी खासी पोकेबॉल हो तब जाके उसको आप खा सकते हो, वरना मैं रिकमेंड करूँगा करने का। तो गाइस बस सही थी हमारी आज की वीडियो। अगर ये वीडियो आपको यूजफुल लगी हो और आई हो ना आई हो, देखो वो ये वो आपका समझ का फेर है, हम कुछ नहीं कर सकते, तो प्लीज़ यार वीडियो लाइक कर दो और चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। देखो हम बिल्कुल रियल है, हम कोई ऐसा वादा नहीं करते जो हम ना निभा पाएँ, कोई फेक गिव अवे नहीं करते या कोई फेक चीज़ हम नहीं करते। तो हमारे पास से आपको दिखाते हैं, बिल्कुल बिल्कुल पार्ट देखो हम कुछ नहीं करते। तो बस यार प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो, प्लीज़ सपोर्ट करते रहो, तुम्हारी सपोर्ट की ज़रूरत है, हम और बेहतर कंटेंट बना पाएँ। Thank you.